नमस्कार दोस्तों, चूहों से अक्सर किराना दुकानदार परेशान रहते हैं क्योंकि चूहे दुकान में कुछ इस तरीके का नुकसान कर देते हैं, कई बार बर्दाश्त से बाहर हो जाता है। कई बार कोई छोटी मोटी चीज़ों का नुकसान करते हैं, कोई बिस्किट हो गया, कोई छोटा नमकीन का पैकेट काट दिया, कोई सर्फ काट दी, कोई इस तरीके के नुकसान तो आदमी कोई बात नहीं बर्दाश्त कर लेता है, लेकिन जो बड़े नुकसान होते हैं उसको आदमी दुकानदार है जो वो बर्दाश्त नहीं कर पाता, क्योंकि कई बार वो कोल्ड ड्रिंक की बोतल होगी, रिफाइंड की थैली होगी, या फिर अपने जो सरसों तेल की बोतल होगी, या ऐसे कुछ बड़ी जो हमारे दुकान में प्रोडक्ट रहते हैं उनका नुकसान कर देता है जिसे हमें यूज़ नहीं कर पाते। हम उसका मान लो रिफाइंड का नुकसान कर दिया तो हम उसको यूज़ नहीं कर पाएंगे, तेल का नुकसान कर दिया तो हम उसे यूज़ नहीं कर पाएंगे, क्योंकि और ऊपर से दुकान के अंदर वो चीज़ बिखर जाएगी, वो अलग से नुकसान होगा, मूड ख़राब हो जाता है इन चीज़ों को देख के। तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम चूहों से किस तरीके से निजात पा सकते हैं। तो इसके अंदर मैं दो तरीके के लोगों के लिए बात करूंगा। एक वो लोग जो चूहों को मारने के पक्ष में है, जो कहते हैं कि चूहे को रेड किल वगैरह देके मार देना चाहिए। दूसरे कहते हैं कि चूहों को मारना नहीं चाहिए। तो इन दो लोगों के पक्ष में मैं बात करूंगा। पहला तो सीधी सी बात है, चूहों को हम किसी तरीके के रेड किल हो गया, rat killer वगैरह जो मार्केट में मोर्टिन कंपनी, मिडास कंपनी या और बहुत सारी कंपनी के अवेलेबल है, तो वो देकर हम चूहों को नॉर्मली हर तरीके से मार सकते हैं। तो और एक बात और हमेशा याद रखिए, जब भी आप अपने घर में या दुकान के अंदर रेड किल डालते हैं तो ऐसी गहरी जगह पे डालिए जहां तक कोई भी किसी तरीके के बच्चे का वो चीज़ पहुंच से दूर हो, क्योंकि बच्चों को इन चीज़ों से हमेशा दूर रखा जाना चाहिए। और दूसरा पॉइंट पे हम बात करते हैं, तो हमने बता दिया रेड किल डालने पर चूहे मर जाएंगे या फिर दुकान से जाके बाहर मरेंगे, अलग-अलग तरीके के रेड किल मार्केट में आता है। दूसरे पॉइंट पे बात करते हैं कि चूहों को बिना मारे हम उनसे किस तरीके से निजात पा सकते हैं। पहला पॉइंट है कि हम दुकान के अंदर पिंजरा रख सकते हैं। जो रेड कैचर आता है हम वो यूज़ करके दुकान के अंदर चूहों को पकड़ के हम दूर उनको छोड़ सकते हैं। अगर आपकी दुकान में काफ़ी सारे चूहे हैं तो आपको दो तीन रेड कैचर रखने पड़ेंगे। दूसरा होता है कि हमें एक कटोरी के अंदर दुकान में पानी रखना चाहिए, क्योंकि जहां आपको लगता है कि यहाँ चूहे ज़्यादा आते हैं या ऐसी कंडीशन है तो वहाँ पे एक छोटी सी कटोरी के अंदर आप अगर पानी रख देंगे तो चूहे नुकसान करना बंद कर देते हैं, क्योंकि चूहों के जो दांत होते हैं उसके अंदर एक अजीब तरीके की खुजली और इनके शरीर के अंदर पानी की कमी हमेशा रहती है। तो ये क्या करते हैं कि उन उस वजह से इनके दांतों में खुजली आती है, तो ये क्या करते हैं उसको चीज़ को काटना शुरू कर देते हैं। अगर इनकी पानी की कमी पूर्ति हो जाएगी, पानी पीते रहेंगे तो ये कभी भी नुकसान नहीं करेंगे। तीसरा पॉइंट है इसके अंदर कि जब भी आप रात को दुकान शॉप बढ़ाते हैं, जिसे हमारी भाषा में मंगल करना कहते हैं, तो दुकान को जब शटर डाउन करते हैं तो उस समय क्या कीजिए, एक दुकान की लाइट है जो मेन लाइट चलती छोड़ दीजिए, या फिर ऐसा एक बल्ब लगवा लीजिए, एक एलईडी लगवा लीजिए जो कम वाट की हो और आप उसको पूरी रात तक उसको वहाँ पे दुकान में चला सकें, जो जिससे क्या होता है कि चूहे ज़्यादातर अंधेरे के अंदर निकलते हैं, तो इसके अंदर जब लाइट जलती रहेगी तो चूहों को अंदेशा रहेगा कि शायद कोई दुकान में है, इस वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। और चौथा पॉइंट है कि जहाँ पे आपको लगता है यहाँ चूहे ज़्यादा है तो वहाँ पे हमेशा दुकान की हर तरीके से साफ सफाई आपको रखनी चाहिए। वहाँ पे दुकान के लड़के को कह के सामान वगैरह हटवा के, जैसे कोई चीनी के जो कट्टे पड़े होते हैं या कुछ बोरी पड़ी होती है, कुछ भी दालें वगैरह की बोरी है, तो वहाँ से उस चीज़ को हटवा के वहाँ पे हमेशा टाइम टू टाइम हफ्ते में एक बार आपको सफाई जरूर करवानी चाहिए। वहाँ पे फिनाइल वगैरह का पोछा जरूर लगवाना चाहिए जिससे वहाँ पे चूहे नहीं आते। पांचवा पॉइंट है कि अगर आपकी दुकान के अंदर कोई ऐसा छेद है, कोई किस तरीके का आपको लग रहा है कि यहाँ पे चूहे ज़्यादा होते हैं, इस बिल से आ रहे हैं, तो उसको सीमेंट वगैरह डाल के पहले उसके अंदर फिनाइल की दो तीन गोलियां डाल दीजिए, उसके बाद में उसको सीमेंट से एकदम पैक कर दीजिए। व्हाइट सीमेंट से पैक करते हैं, कर सकते हैं आप, और हर तरीके से उसको इस तरीके से बंद कर दीजिए। कई लोग क्या करते हैं उसके अंदर कपड़ा वगैरह डाल देते हैं, तो कपड़ा ना डालें, कोई फायदा नहीं होगा आपको, उसको पक्का उसी तरीके से सीमेंट वगैरह डाल के ही बंद करना चाहिए। अब हम बात करते हैं मेन मुद्दों के ऊपर। हम चूहों से मूल मतलब एकदम सही तरीके से हमारी दुकान में आना छोड़ दे, तो मैं आपको कुछ उसके उपाय बताना चाहता हूं। तो देखिए, सबसे पहले एक आप उपाय कीजिए कि एक जो कोई भी, वैसे मैं इस चीज़ को तवज्जो नहीं देता हूं लेकिन ये करना ज़रूरी है, आप अपनी कोई एक कटोरी के अंदर, दुकान में ही आप कर सकते हैं, एक कटोरी के अंदर एक पूरी जर्दा, कोई भी तरीके का जर्दा आप उसमें मिला सकते हैं। उसके बाद में एक से डेढ़ चम्मच उसके अंदर देसी घी डाल दीजिए, क्योंकि देसी घी की जो खुशबू होती है वो आप जो चूहे वगैरह को अट्रैक्ट करती है, क्योंकि आपने दुकान में भी दे, देखा होगा डालडा घी, देसी घी की जो पैकेजिंग होती है उसको भी चूहे काट देते हैं, तो उसके अंदर आप देसी घी डाल दीजिए। देसी घी डालने के बाद उसमें बेसन डालिए, क्योंकि बेसन और दाल वगैरह ऐसी चीज़ें चूहों को बहुत पसंद होती है, तो नाम मात्र का उसके अंदर थोड़ा सा दो ढाई चम्मच बेसन डाल दीजिए और फिर उसमें थोड़ा पानी डाल के उसको गूंथ लीजिए। एक कटोरी के अंदर उसको अच्छी तरीके से गूंथ लीजिए। गूंथने के बाद नरम नरम, बिल्कुल नरम नरम गूंथ लीजिए। उसके बाद में उस वो मिक्सचर पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। अब उसकी छोटी छोटी गोलियां बना लीजिए। बिल्कुल एक अनारदाना की गोलियां आती है उस साइड की, बिल्कुल इतनी इतनी छोटी गोलियां बना लीजिए। और जहां आपको लगता है यहाँ चूहे ज़्यादा है, वहां नीचे की तरफ बिल्कुल एंड के अंदर बोरियों के पीछे अंडरग्राउंड में कहीं भी आपको घर के अंदर भी ये आप उपाय कर सकते हैं। तो इसका रीज़न क्या होता है कि जो ये जर्दा वगैरह ये जो जो चीज़ होती है ये शरीर के अंदर चूहों के अंदर डिहाइड्रेशन पैदा कर देती है, उनको एक नशे की मतलब स्थिति उनके लिए पैदा हो जाती है।
और आप उनके वो गोलियां जैसे देंगे और वो गोलियां मान लो खा लेते हैं रात को, उसके बाद में या दिन में खा लेते हैं, वो दुकान के बाहर भाग जाएंगे। वो मरेंगे नहीं, दुकान के बाहर भागेंगे या फिर दूर ऐसे नशे की हालत में कहीं चले जाएंगे, मुड़ के आपकी दुकान पे ऊपर वापस नहीं आएंगे। अगले पॉइंट पे बात करते हैं फिनाइल। तो आपकी दुकान के अंदर मैंने पहले बताया था आपको टाइम टू टाइम जो फिनाइल का पोचा लगवाना चाहिए, कहीं भी आपको लगता है चूहे है और जहां भी आपको चूहे का बिल लगता है या फिर संभावनाएं होती है कि यहाँ चूहे अक्सर आते हैं, यहाँ पाए जाते हैं या यही चीज का नुकसान करते हैं, तो आप वहां पे फिनाइल की गोलियां डाल सकते हैं या फिर किसी कटोरी के अंदर फिनाइल का लिक्विड भर के वहां पे रख सकते हैं, जिससे उसकी महक से दूर दूर तक चूहे वहां पे नहीं आएंगे। और अगला उपाय है जहां पे फिर आपको लगता है चूहे वगैरह की संभावनाएं ज्यादा होती है, ज्यादातर मैं बता, आपको बता दूं जो झाड़ू वगैरह होती है, जहां पे झाड़ू का अपना रॉ मतलब माल रखा होता है, या फिर नारियल की बोरियां वगैरह, या फिर पुराना कोई माल, पुराने कट्टे वगैरह, ऐसी चीजें पड़ी होती है, बोरियां पड़ी होती है, वहां पे अक्सर चूहे अपना घर बना लेते हैं। तो वहां पे आप क्या कीजिए, थोड़ी, थोड़ा सा मिर्च और थोड़ी सी हल्दी दोनों को मिक्स कर लीजिए, कोई चम्मच की सहायता से, हाथ न लगाइए उसको, मिक्स कर लीजिए और वहां पे थोड़ा थोड़ा जहां पे लगता है चूहे ज्यादा आते हैं वहां पे उसको छिड़का दीजिए, इससे भी उस जगह पे आपके चूहे आना बंद हो जाएंगे। और ये सबसे कारगर और लंबे समय तक चलने वाला, ये आपको कुछ ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, सिंपल सा उपाय है, लेकिन ये बहुत फायदेमंद है, इसका आप घरों में भी यूज कर सकते हैं। तो चूहे अगर आपके घर में है या शॉप के अंदर है तो हमारे दुकान के अंदर आसानी से तेज पत्ते मिल जाते हैं। तेज पत्ते आप समझते होंगे, जिसे करी पत्ता कहा जाता है, जो सब्जियां वगैरह में हम नॉर्मली दाल में, कड़ी में डाले जाते हैं। तो उनको आप क्या कीजिए, कहीं से भी जो एक धुनी कहा जाता है, धुनी समझते हैं आप धुनी, तो कोयलों की और गोबर की जो धुनी होती है तो उसको लीजिए किसी बर्तन के अंदर, मिट्टी में बर्तन में लेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। तो मिट्टी के बर्तन के अंदर थोड़ा सा सूखा गोबर गाय का, उसके अंदर थोड़े से कोयले डाल के आप थोड़ा सा उसको जलाइए, और जलाने के बाद उसमें क्या होता है कि आग लग जाएगी और वो मतलब है ना दहकने लगेंगे, जैसे लाल लाल हो जाएंगे। उसके बाद में आप ऐसी जगह पे रखते हैं जहां पे आपको संभावनाएं लगती है यहाँ पे चूहे हमें परेशान कर सकते हैं, तो उसके अंदर तेज पत्ते होते हैं सूखे, बिल्कुल सूखे तेज पत्ते, आप उसके अंदर पांच छह की मात्रा में तेज पत्ते डाल दीजिए। तेज पत्तों का जो धुआं होता है वो भी चूहे बिल्कुल सहन नहीं कर सकते और तेज पत्तों के धुएं से चूहे आपकी दुकान से भाग जाएंगे। जब तक आप हफ्ते में ये जरूर कर सकते हैं, कुछ नहीं, अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो आप सीधा ही तेज पत्ते के, पांच छह तेज पत्ते ले लें और किसी अखबार या कोई चीज के ऊपर या फिर किसी बर्तन में अखबार डाल के तेज पत्ते डाल के सीधे ही जला सकते हैं। हफ्ते में अगर आप एक बार ये उपाय कर लेते हैं तो आपके दुकान के ऊपर जो चूहे वगैरह है, कोई भी कॉकरोच वगैरह किसी तरीके का कोई जानवर कोई कुछ भी आता है वो आपकी दुकान के अंदर नहीं आएगा। तो दोस्तों कैसा लगा आपको वीडियो? और मैं आपको ये बता दूं कि हमारा किराना क्लब एक ऐप है, तो उसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया है, किराना क्लब जो एक यूट्यूब चैनल है उनके लिए, तो आप वो वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं, लिंक है उस वीडियो का, वहाँ पे आप जाके उस वीडियो को देख सकते हैं कि हम किस तरीके से अपनी किराना दुकान नहीं खोल सकते हैं, इन्वेस्टमेंट किस तरीके से किया जाना चाहिए। तो इन्वेस्टमेंट के बारे में अगर आप नए दुकानदार हैं, किराना का ओनर बनना चाहते हैं किराना शॉप का, तो आप उस वीडियो को देखिए, आपको वहाँ पे बहुत ज़्यादा ज्ञान प्राप्त होगा। तो दोस्तों उस भी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।